So, बच्चों, हमारे पास फिर से एक बार question है, differentiate with respect to x, तो चलो, इन problems को हमको अभी देखना है, So, इसके पहले मैंने आपको formula लिखके दिये हुए, वो formula आपके mind में पूरे fit होंगे, I hope so, ठेक है, तो चलो, काम करते हैं, हमारे पास पहला question है, हम इसको late, y ले लेते, late, y is equal to क्या कहेंगे हम, 3x to the power 2 by 3, अब हमको क्या करना है, इसका differentiation करना है, So, पहले तो आप heading डाल देंगे यहाँ पर, short में differentiate with respect to x, तीक है, So, इधर भी derivative होगा, उधर भी derivative होगा, तीक है, So, left side में मैं लिखता हूँ, dy by dx is equal to, अब मैं यहाँ पर थोड़ा direct करनी के कोशिश करता हूँ, अब देखो भाई, यह जो 3x है, उसका power 2 by 3 है, तो ऐसा नहीं हो रहा है, वो 3x को मैं simple x ही कहिलू, और जो 2 by 3 है, उसको मैं power, मतलब n समझू, याने formula कौन सा हो जाएंगा, x to the power n, ठीक है, और अगर मैं इसका derivative लेता हूँ, तापको formula वालों में चेक्या है, यन समने आता है, और x to the power n minus 1 होता है, मतलब जो power है, वो समने आएंगा, और variable का power x से कम हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर यन है हमारा 2 by 3, तो 2 by 3 आ जाएगा समने, ठीक है, और variable कोने x है, तो x के जगव पर कोने हमारी पास, 3x है, और यहाँ पर 2 by 3 minus 1 हो जाएगा, ठीक है, यह एक बात, दुसरी बात मैंने यह कही थी आपसे, कि बच्चो, variable के जगव पर कुछ और आता है, होना क्या चाहिए था, सिर्फ x आना था, लेकिन x के जगव पर कोना आया, 3x, तो मैंन to derivative of 3x, ठीक है, तो इस तरह से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, चलो, solve करना शुरू कर दे, यहाँ पर यह 2 by 3 as it is, ठीक है, यहाँ पर होगा 3x to the power, आप इसको रोक में solve कर सकते, यहाँ पर तुम्हारे जैसे करना आप करो, इसके नेचे कुछ नियाने 1 है, तो 2 वंज 3 upon 3 वंजा 3, इस तरह से होगा, इंटू, अब यहाँ से यह 3 को बाहर निकाल दो, हमारे पास बचेगा, d by dx, x, ठीक है, अब उसके बाद में इसको solve करना शुरू, यह हमारे पास से 2 by 3, साथ में हो जाएगा 3x to the power, अब देखो 2 minus 3, minus 1 होगा, तो answer होगा, minus 1 by 3, इंटू, य आप इसको address करके लिख दीजिए, यानि क्या हो जाएगा, finally, so, dy by dx is equal to, यह हमारे पास 2 by 3, ठीक है, हाँ, आप देखो, कभी जंदरली ऐसा, होना चाहिए, इसा जरूरी नहीं है, ठीक है, आप रखना ही चाहिए, वैसा जरूरी नहीं, लेकिन रखते हो तो बड़ी तो क्या करना, अब नीचे है तो ऊपर लेके जाना, ऊपर है तो नीचे लेके आना, यानि अपने आप, आपको मालूम है, नमबर निमेरेटर में है, डिनॉमेरेटर में जाएगा, या पिर डिनॉमेरेटर में है, निमेरेटर में जाएगा, तो पावर का साहिन बदलता है, मैंने यह point लिखके दिया था कुल सा कि number अगर उल्टा होता है तो power का sign change होता है ठीक है तो पहली बात एक चीज हम यहाँ पे और करेंगे देखो यह 3 1 2 3 होंगा यह 3 ठीक है हम next list में देखो 3 1 2 3 और यह 3 क्या आओ जाएंगा cancel तो आपको यह 2 by 3 लिखने की ज़रोत नहीं रहेंगे simply आप लिखेंगे 2 और क्यूंके 3x to the power क्या है minus 1 by 3 है मैं minus में नहीं रखना चाहता इसलिए इसको मैं निचे ला लेता हो तो वो इस तरह से बन जाएगा 3x ठीक है और उसका power 1 by 3 यहाँ आप उसको अगर ऐसा लिखते हो तो बड़ी अच्छी बात है इनकेस नहीं लिखा तो भी चल जाता लेकिन जनरली एक क्या बोलेंगे fashion है कि minus में power को मत रखा करो ठीक है इस तरह से आपको कर रहा है फिर से एक बाद एक क्या कर जाता है यहाँ पर हमने जो दिया था उसको y ले लिया हेडिंग दिया differentiate with respect to x लेपने साट में dy by ds और सामने वाले में पूरा operation करना है यहाँ पर यह 3x को मैंने x समझा 2 by 3 को n समझा यहने formula बन गया x to the power n formula है यहन x power n minus 1 तो यहन समने आगे हमारा 2 by 3 और उसके बाद 3x to the power n minus 1 तो यहन है 2 by 3 minus 1 कर दो तो इस तरह से लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ x चाहिएता नहीं है जब नहीं है variable के अलावा कुछ और आया तो मैंने simple सा कहा है आपको क्या कि multiplication में उसका फिर से derivative लेना अब बच्चों कैसे यह थोड़ा मारा starting level है basic level है इसलिए मैं हर एक चीज थोड़ी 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 आपको करके दे रहाँ लेकिन नहीं होना चाहिए इसा fast आने होना फिल्कुल यहाँ पर पट से power लग गया यह मैंने यह चोटे बच्चों की तरह जो 5, 6 में होते हैं उनको जो वह है fraction की subtraction, addition पड़ा था उसके जैसा मैंने आपको solve करके दिया क्या आपकी यह level है? नहीं हमको थोड़ा fast करना पड़ेंगा direct करना पड़ेंगा क्योंकि हम desert करते है 12 class में इतना तो हमको आता है लोग भी हमसे आपक्षा करते है कि इनको इतना सा simple simple का बताना पड़ता है ऐसा नहीं होना चाहिए एक problem है इसके बाद में जैन में रखना हम direct करने वाले यहाँ पर पहिने x 9 होने के कारण 3 इसका फिर से derivative ले लिया अब देखो 3 1 जा 3 होंगा इसके साथ कट गया तो बच्चा क्या 2 पर साथ में है लेकिन यहाँ पर पावर निगेटिव है ना तो मैं क्या करता हूँ नंबर को नीचे लेके चला जाता हूँ तो इस तरह से आएगा y is equal to क्या बोलेंगे x to the power n minus 1 फिर से heading डालेंगे हम differentiate with respect to x ठीक है तो left hand side में तो वही होगा dy by dx is equal to अब फिर से हमारे पास क्या है देखो x to the power n minus 1 तो खुद इस n minus 1 को भी आप क्या समझ लो यन समझ लो यह पूरा का पूरा जो n minus 1 है न इसको ही आप यन समझ लो तो फिर क्या हो जाएगा पर्मिला यन समने आएगा ठीक है तो यहाँ पर यन तो यन को ने हमारे पास n minus 1 समने आ गया into x to the power n minus 1 तो खुद यन किसको समझ लो हमने n minus 1 already power था उसमें से भी हम क्या करेंगे minus 1 करेंगे तो इस तरह से आपको करने और बस होगे हमारा का finally हम इसको लिखते है dy by dx is equal to n minus 1 x to the power n minus 1 minus 1 यह बन जाएगा minus 2 तो इस तरह से एकदम simple simple question हम starting में पढ़ रहे वो इसलिए क्योंकि ये सब चीज़े जो है न बड़े-बड़े question में छोटी-छोटी steps में आने वाले ध्यान में रखो तब जाके हमको problem नहीं होना चाहिए इसलिए हम और वहाँ पर direct करना है मैं ऐसा छोटा-छोटा नहीं बताने वाला हू कोई teacher आपको नहीं बताने वाला है और paper में करना भी नहीं है because this consumes the time ये आपका time बरबात करेगा खा जाएगा इसलिए पर इसको समझ लो mind में fit कर लो और उसके बाद में क्या करो जब छोटी-छोटी steps में यानि बड़े problem पर छोटी-छोटी steps में आएगा तो फिर आपको direct करना है फिर से एक बार इसको repeat करते देखो यहाँ पर x to the power n-1 था ये n-1 खुद में क्या समझो power यानि n-1 और here formula क्या करता यन x to the power n-1 जो भी होगा उसमें से फिर से minus करना है तो n-1 पूरा का पूरा नीचे आ गया x to the power जो n-1 था उसमें से फिर से minus 1 निकाला तो आपको इस तरह से फिल जाएगा ठीक है बच्चो so आगे हम बढ़ते हैं आगे बढ़ने के लिए थोड़ा सा मैं आपको यह कहूंगा कि please आप जितने भी लोगों वीडियोस को देख रहे होंगे उसको हम problem by problem exercise by exercise पढ़ रहे हैं और बराबर syllabus जैसे चलदरा वैसा पढ़ रहे हैं यानि कुछ भी चीज आपकी छूटने वाल नहीं जैसे हम regular class में हर दिन पढ़ते बचा हुआ next दिन बचा हुआ next दिन ऐसे यहाँ पर भी हो रहा जो हम आज के वीडियो में पढ़ेंगे इसके आगे वाला next वीडियो में पढ़ेंगे उसके आगे वाला next वीडियो में पढ़ेंगे यानि एक तरह से हमारा class चल रहा है आदि पौन घंटे का class चल रहा है ऐसा समझ के शलिए 20 मिनिट, 25 मिनिट जो भी हमारे रोच की वीडियोस हो रहे ठीक है, तो उस हिसाब से पढ़ता है और यह आपको ध्यान में रखना है कि सर कल क्या पढ़ा सकते है तो वो प्रॉब्लेम आप पहले से ही प्रैक्टिस करके ला लो पहले से आप उसको देखते रहो ताकि आपके पहले से प्रैक्टिस हो जाए और जहाँ पर प्रॉब्लेम साती है इस वीडियोस में जो मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर तो वैसे भी कलियर होने वाली है यह एक बात दुसरी बात बच्चों मैं बार-बार कह रहा हूँ फिर आज भी कहूँगा कि पहले सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए उसको लाइक भी करिए शेर भी करिए क्योंकि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसके बाद में आपको जो मैं वाट्सअप पे लिंक बेजता हूँ कुस दिनों बात अभी नहीं कुस दिनों बात मैं वाट्सअप पे लिंक नहीं बेजने वाला हूँ ठीक है आपको डाइरेक्ट नोटिफिकेशन आएगा और notification से ही आपको daily पढ़ता है मैं WhatsApp पे link नहीं भीजने वाला हूँ कुछ दिनों बात, आज से 15-20 दिनों के बात की बात है तेक है, इसलिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना है मतलब करना है, तेक है, अगर नहीं करेंगे तो फिर link नहीं मिलेंगे, तो आप जानी पाएंगे आपको लगेगा कि हमको तो मिल जाएगा, नहीं क्योंकि मैं उसमें, अभी मैं publicly ये पूरे वीडियोज चल रहे कुछ दिनों के बात में वो publicly वीडियोज नहीं जाने वाले फिर सिर्फ उनी बच्चों के लिए रहेंगे, जो अपने क्लास में पढ़ेंगे, और link ना आने के कारण आपके पास नहीं पहुचेंगे, इसलिए ध्यान में रुपो पहले आप चैनल को सब्स्राइब कर दीजे, और बाकी जो भी लोग देख रहे होंगे, उनके साथ शेयर करें, उनको भी like करने को कहिए, क्योंकि मैं अभी हगर ये वीडियोज बना रहा हूँ तेक है, इसकी कोई fees आपसे अभी ली नहीं जा रही है, तो मुझे कुल सा फायदा होगा, तो कम से कर मेरे चैनल को likes मिले, views मिले, ये भी तो होना चाहिए, ये आप थोड़ा धान में लगो, please, ठीक है, तो चलो, आगे बढ़ते हैं, हमारे पास ये है, ठीक है, ये फारे मिला आपको धान में रखना है, चलो, यहाँ पर हमारे पास answer इसका, तो इसको मैं y ले लेता हूँ, late, y तो इस तरह से लिख सकते हैं, ये फिर से क्या हुआ, x to the power, ये अनका फरे मिला हो गया, चलो, फट से, solve करना शुरू पर हो, differentiate with respect to x, यहाँ पर क्या हो जाएगा, dy by dx, सिधा, ये x to the power ये अनको समने ला, ये वन बाई 3 क्या होगा, समने आएगा, उसके बाद, mx, इस में से 1 by 3 में से 1 को माइनस करना है, तोड़ा डायरेक करने वाले फटा-फट काम गते हैं, हाँ, यहाँ पर एक चीज है, यहाँ पर x नहीं है, x के अलावा, mx है, यहाँ पर क्या है, extra का है, तो multiplication में उसका फिर से derivative होएगा, यहने derivative हो कि इसका, mx का, ठीक है, चलो, डायरेक करते है, चलो, चलो, यहाँ पर फटा-फट, यह 1 by 3 हो गया, यहाँ पर फट से करो, mx, ठीक है, इसके निचे कुछ नहीं है, तो 1, 1, 1, 3, 1, 3, 1 में से 3 जाएंगे, तो माइनस 2 और नीचे रहेंगे 3, यहाँ पर मैं डायरेक करता हूँ, इंटो, यह यम बाहर गया, इसका derivative 1, याने simple 1 लिखने के जुरूत नहीं है, ठीक है, चलो, इस तरह से होंगा, और इसको थोड़ा सा adjust कर लो, मैं यह यम यहाँ लेता हूँ, यह 3, यहाँ ले लेता हूँ, और क्योंकि मैं negative नहीं रखना चाहता भाई, यहाँ पर इसलिए mx to the power minus 2 by 3, मैं ऐसा लिखता हूँगा आप इसको थोड़ा से intermilt ने के कोशिश करिए, इस तरह से हमारे पास हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपको चीज़े धान में रखनी है, ठीक है, अब चलो, next के तरब चलते हैं, सीधा है, आप इसको box कर सकते हो, dy by dx, ठीक है, यह फटा-फट करना है, यह हमारा formula चल रहा है चलो, फिर से answer में लेते है, let y is equal to kai, 8 upon x cube है, ठीक है, इसको मैं adjust कर लेता हो, 8 x cube है, तो मैं उपर लिखे गया, ताकि आसानी हो solve करने में, आखरी में तो ऐसा करना है positive, sorry, यहापर हमने positive रखना था, क्योंकि जब नीचे उपर हो जाता है, तो power का साइन change होता है, ठीक है, यह बराबर यहाँ पर clear करता है, so, यहाँ पर problem solve करने के लिए, आसानी होनी चाहिए, इसलिए मैं ने पल्टा दिया, लेकिन last step में, जब हम answer को finalize करते हैं, तो generally ध्यान में रखना, क्या, यह power को negative ने रेखना, अगर नीचे है तो उपर लेके जाओ, उपर है तो नीचे ले फिर से, यह 8 तो already constant है, इसलिए मैं बाहर ही रखना, ठेक है, उसके बाद, into, अब देखो, यह इतना part, इसको derivative लगने वाला है, अगर आपको लगाना है, तब बता भी सकते हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पर इस तरह से बता दीजे, वो तुमारी चाह, डायरेक करेंग है, तो minus 3, into, x to the power, yen minus 1, मतलब minus 3, minus 1, ठेक है, अब solve करें इसको, यह देखो, यहाँ पर multiplication है, यह minus सामने आएगा, 8 तरीजा, 24, ठेक है, और यहाँ पर, x to the power, minus 4, हो जाएगा ऐसा, यहाँ भी हमारा answer final हो रहा है, तो हम इसको क्या करेंगे, बराबर, re-endress करके, ऐसा लिखे है, it is minus 24, यह नीचे चला जाएगा, तो x to the power 4, ठेक है, बच्चो, तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है, करना है, ठेक है, चलो, अब next के तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर रही है, ठेक है, answer, फिर से हम लेंगे इसको late, y is equal to e into x to the power minus 6, एक छोटी सी प् x का derivative लिख दिया है, जो फूद e power x है, लेकिन बच्चो यहाँ पर देखो, यहाँ पर यह e power x नहीं है, e एक number है, जिसकी value two point something है, तो यह number है, constant होगा यह, अगर power भी होता तो इस प्रकार से, लेकिन हम भी power नहीं न, तो उसको हम बाहर रखेंगे, जहान में रखना, मतलब यहाँ पर यह formula है ही नहीं, यहाँ इसको formula लगीगा, और formula फिर से यही लगने वाला है, ठीक है, तो चलो हम करेंगे यहाँ पर, differentiate with respect to x, क्या होगा, तो lift में वैसे भी dy by dx चल रहा, यह e number है, constant है, बाहर निकालो, क्योंकि e power x नहीं है, वैसा होता तो वो exponential function में आता, जो हम करते हैं, यह e है, into, power n है, यह पर मिला, n सामने आएगा, सामने आएगा, तो minus 6 x to the power n minus 1, मतलब minus 6 minus 1, ठीक है, अब solve करो, यह minus सामने 6 into e हो जाएगा, याने 6 e, ठीक है, और साथ में x to the power हो गया, यहाँ पर minus 7, और final step में लिखेंगे, हम dy by dx is equal to, चलो, क्या हो जाएगा, चल x to the power नीचे ला रहे हैं, इसलिए positive हो जाएगा, और हमको positive ही ऐसा रखना है, ठीक है, बच्चो, तो इस प्रकार से करना है, मैंने इसके पहले कहा था, वो चीज़ आपको धन में रखनी है, पूरे वीडियो भर में, ठीक है, और हमेशा इसके बाद में धन में रखनी है, ठ काल देता है, क्योंकि उसके उपर के बहुत सरे प्रोब्लिम यहां होए, यहां तोड़ा नया आया है, चलो देखो, heading तो डाल देंगे पहले हम, differentiate with respect to x, ठीक है, यह heading डाल दे, चलो अब काम करने, देखो, यहां पर है, dy by dx is equal to, यहां पर d by dx, cosec x cube, ऐसा होगा, अब पहली गच्चों, हमारे पास cosec x का formula लिखा हुआ, क्या था, derivative of cosec x is equal to minus cosec x into cot x, हैसा हमाने फार्मिला लिखे दिया, अब फार्मिला चेक करना, क्या है, cosec x is equal to minus cosec x into cot x, तो मैं यहां पर फिर से लिखूंगा, बस ध्यान में रखना है, यहां पर x था, यहां पर x cube है, तो पूर cot x, तो अभी क्या है, x cube है, हो गया, यह फार्मिला हो गया, और फिर से, क्योंकि x नहीं है, x cube है, variable के अलावा कुछ और है, तो multiplication में उसका फिर से derivative हो, यहां पर x cube का, यह आपको ध्यान में रखना ही है, तो यह होगा minus cosec x cube into cot x cube into, यहां पर देखो, यह फार्मिला फिर से, अभी चुब लिखाता है, x to the power yn का परणा क्या है, yn, x to the power yn minus 1, 3 minus 1, 3 minus 1 कितना हो जाएंगा, 2, direct action करो अप, ठीक है, और इसलिए final step यहां पर बनने वाली है, यह minus है, इसको समने ले लो, 3x square into cosec x cube into cot x cube, ठीक है, तो बच्चो इस प्रकार से हमारे कुछ basic formula पे ही हमारी क् प्रक्टिस चल रही है, और वो प्रक्टिस अगर बराबर अच्छे से होती है, बहुत ही अच्छे होती है, जब हमारे exercise के problem शुरू होंगे, जब हमारे types की अरुसा problem शुरू होंगे, तो आपको कुछ भी परिशरी नहीं होगे, क्योंकि मैं इसके पहली भी कहे रहा हूँ, फिर अभी कहता हूँ, कि यह जितने भी problems हम पढ़ रहे, यह छोटे-छोटे basic level के हैं, लेकिन यह हमारे types चलेंगे, exercises चलेंगे, बड़े problems आएंगे, तो बड़े problem के बीच-बीच में steps में आने वाले, तो वहां रुकना नहीं चाहिए, इसलिए यहाँ पर इनकी practice करो, और एक-दो दिन हम इसकी practice करने वाले, और उसके बाद फिर हमारी exercise पर चलो करेंगे, types की अनुसर चलो करेंगे, ठीक है बच्छों, तो तब तक के लिए, यह सब चीज़े यहाँ पर हाँ तोड़ी रोकाते हैं, बागी कम continue करेंगे, बाद में, बाई